असलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है उमर और आप देखें जलंदर बिल्डिंग टीरियल श्टोई यूडीव चैनल दोस्तों आज की सुडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने गर की तामीर कर रहे हैं और आपके गर की तामीर अब इस पोजिशन पर आ लगेगा बहुत ही आसान त्रिकेस में आपको बताऊंगा सिंपल से सिंपल अलवाज में आप असानी से मलूम कर सकेंगे कि भाई आपका पांस मले यह दस मले यह एक किनाल का घर है तो उसमें आपका सीमट और सलिये का जो जो क्वेस्टिन आप मुसें बार बार पूश्ते हैं कि भाई हमारे मकार की छाथ इतने स्केर्फीट है इतने मले की है तो उस पर सीमट कितना लगेगा तर न आप असानी के साथ महलूम कर सकते हैं कि आपका जितना भी घर का एरिया है हजार के फीट फीट है दोजाज पर आपकी कितनी सीमेट के लगेंगे और कितने मन अपको समझाओं कोई आपको कैल्कूलेशन करना पहले आपने यह यह कर नहीं है फिर आपको पता चलेगा इतने इतने बैंट लगेंगे उसे इसाब से आपको पता चल जाएंगा और आपका जो है वो इतना सरया लगेगा तो से पहले आपको च्छोटी सी रिवेस्ट है कि दोस्तों हम आप तक कोई भी कर्स्रक्शन प्रेल क सब्सक्राइब करते हैं तो हमारी मेहनत का फाल यह होता है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो का लाइक सूर्ट करते हैं जी तो दोस्तों जब आप आपने घर की तामीर कर रहे होता है और लेंटर का मरहला आता है तो बहुत से दोस्त इस मिस्तरी हदरात या ठेकदार ने इतना इतना लगे गा तो आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप सरिया और सीमेंट की क्वांटिटी मलूम करना चाहते हैं अपने कि आप साल के तौर पर हंड्रडड स्क्वाइर फिट है तो दोस्तों मैं हंड्रड स्क्वाइर फिट में आपको सरीया मन के दरिये और सीमेंट की बोरियें जो बता दूंगा तो इसमें अगर आपका मसाल के तौर पर पांच मल्ले का मकान होता है तो पांच मल्ला में तक्र स्क्यार फिट में करना है यह जो आपकी क्वांटिटी आएगी उसके साथ इसको मल्टिप्लाइ का दिना है तो चले मैं आपको दाता हूं दोस्तों अगर आप मसाल के तो पर आठ इंच का अपना खाना रखते हैं लेंटर का तो आपका जो सरीया है वो लगेगा चार सूतर का क्योंकि पाकिस्तान में सबसे जादा चार सूतर का ही सरीया इस्तेमाल होता है यानि 12 mm का तो वह तक्रीम दो मन और 10 किलो लगेगा कि इस तरह दोस्तों अगर आप यह खाने की जो अपना जो है इसको ज्यादा दस इंच या बारा इंच का करेंगे या फिर उसको चेंच का करेंगे तो उस हिसाब से यह आपकी जो है वो क्वांटिटी यह चेंज हो जाएगी ज्यातर आठ इंच का ही चलता है तो मैंने आठ इंच के दरी आपको बताया कि दो मान और दस किलो आपका सरीया लगेगा अगर आप आठ इंच का खाना रखते हैं यह आपके एक सो स्केर फीट की जो है वो क्वांटिटी मैं आपको बता रहा हूं इसी तरह सीमर्ड जो है यह छे से साथ बोरी आपकी लगेंगी अगर आपकी जो सीमर्ड की बोरी लगेंगी वो साथ लगेंगी और जो सरीया लगेगा यह दो मान और दस किलो लगेगा तो इस तरह दोस्तों अगर आपका एरिया 1370 स्क्वेर फीट है तो यह आपका जो सरीया है वो लगेगा तकरीबन तकरीबन आपका जो सरीया 33 मान लगेगा और जो आपका सीमट है वो इसमें लगेगा तक्रीबन तक्रीबन 96 बोरी आपकी सीमट की लगेगी तो इस तरह आप दोस्तों असानी के साथ जो है वो मलूम कर सकते हैं कि आपका सीमट कितना लगेगा और आपका सरिया कितना लगेगा जो चार बोरी कम या ज्यादा हो सकती है, आपके जो मिस्सरी अदरात हैं, वो मुसाले के साहरे उसे बना सकते हैं, या पृसमें कम ज्यादा कर सकते हैं, इसी तरह सरीया जो है, वो 10-20 केजी का डिफरेंस आ सकता है जी तो दोस्तों ये हमने आपको 100 स्केर फिट का बता दिया है कि इसमें जो दो मन सरीया लगेगा तकरीबन दो मन दस किलो शे से साथ बोरी सीमर लगेगी अब आपने सिर्फ करना ये है कि आपका जितना भी एरिया होगा उसके स्केर फिट आपको पता होने चाहिए तो आप जो है वो किसी भी है जो वो छट का जो लेंटर का जो है वो सीमर और सरीय का एस्टिमेट खुद निकाल लेंगे तो दो दो ये थी मारी आज की वीडियो अगर वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं नाइक्स वीडियो में तब तक अपना ख्यार कीगा लाफ़े